अभिषेक जी नमस्ते। Shani Swatantra का आपको बहुत बहुत नमस्कार। आज आपने एक बहुत अच्छा विषय दिया है कि 27 साल बाद जब हम सौवीं वर्षगांठ मना रहे होंगे अपने आज़ादी की, तो उस समय हमारा Sarkari School कैसा होगा। Sarkari School के विषय पे आपने जो कार्य प्रारंभ किए हैं, आप जो कर रहे हैं, काफ़ी सराहनीय है, काफ़ी खुशी देने वाला है। समय के अभाव के कारण, ऑफिस में होने के कारण मैं आपके कार्यक्रम को ज्वाइन नहीं कर पाता हूँ, लेकिन बाद में देख कर के कमेंट ज़रूर कर पाता हूँ और आशा है आप भी उसको देखते होंगे। अभिषेक जी, हमारी सरकार जो है वो शिक्षा के क्षेत्र में कार्य कर रही है और कहीं से अपनी तरफ से कोई कमी तो नहीं छोड़ा है अभी तक। जिस स्थिति में चार पाँच साल दस साल पहले जितनी खराब स्थिति, हाँ तो मैं ये कह रहा था जितनी खराब स्थिति थी, अभी हमारी सरकार ने एक नई शिक्षा नीति भी लाई है, जिस कारण हमारे शिक्षा में आमूल चूल परिवर्तन होगा अगर सही तरीके से इसको लागू किया जाता है। लेकिन इसमें इंक्लूसिव एफर्ट भी लगाना होगा ताकि एक एक बच्चा, हमारे मुल्क का एक एक बच्चा शिक्षित हो, एक एक घर में शिक्षा का दीप जला हो और वो नई शिक्षा नीति के तहत एक विकास की नए विकास के नए युग की शुरुआत करे, जो हमारे देश के भविष्य हैं, जो हमारे भविष्य लिखने वाले हैं, देश के भविष्य, देश को चलाने वाले हैं भविष्य में, उनका स्किल सही तरह से डेवलप हो, उनकी विचारधारा सही हो, वो विचारों को समझे, वो शिक्षा के सही मायनों को समझें। इसके लिए हमारे ग्राउंड लेवल पे कार्य की भी आवश्यकता है। अभी हमें जन जागरूकता की भी आवश्यकता। कितनों के पास सही शिक्षा है, कितने लोग स्कूल जा रहे हैं, लोग स्कूल क्यों नहीं जा रहे हैं, क्या कारण है कि वो स्कूल नहीं जा, और जो स्कूल जा रहे हैं उनको क्या फ़ायदा मिल रहा है, नई शिक्षा नीति के लागू होने से क्या फ़ायदा होगा, वो इंटर्नशिप के लिए कहाँ जाएंगे, उनके विचार कैसे बदलेंगे? इन सभी चीज़ों पे हमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट करना पड़ेगा। युवाओं को, सरकार को नहीं, सरकार तो कर रही है, सरकार के पास करने के लिए और बहुत कुछ होते हैं, वो योजनाएँ लागू कर सकते हैं, लेकिन एक वार्ड पार्षद, एक मुखिया, एक गाँव के जागरूक युवा बहुत कुछ बदल सकते हैं। और अगर हमने ऐसा कर लिया तो 27 साल बाद Sarkari School ही रहेगा, प्राइवेट स्कूल नहीं रह जाएगा। गाँव में ही शिक्षा की व्यवस्था अच्छी करनी होगी, लोगों को जागरूक करना होगा, अच्छे घर के लोगों को भी Sarkari School में ही अच्छे शिक्षा मिल जाए तो वो क्यों प्राइवेट स्कूल जाएँगे और उतना वक्त ज़ाया करेंगे। इसके लिए शिक्षकों को भी काफ़ी और ऑनलाइन क्लासेस को काफ़ी डेवलप करना पड़ेगा, सभी शिक्षकों को जागरूक करना पड़ेगा। ग्राउंड लेवल वर्क तो चाहिए अभिषेक जी अभी, क्योंकि there is no shortcut to success. So पत्रकारिता, हमारी जागरूकता अभियान, रिसर्च एंड डेवलपमेंट गाँव में रिसर्च एंड डेवलपमेंट कोई बहुत डीआरडीओ वाला काम है ऐसा नहीं। एक छोटी सी टीम बनाकर गांव-गांव में, कितने गाँव में कितने बच्चे हैं, हमारे मीडिया कर्मी, उनको भी थोड़ा उस तरफ सुध लेना चाहिए। गाँव में जाकर के बच्चों को, उनके गार्डियंस को शिक्षा का महत्व बताएँ। शिक्षा या Sarkari School जाना बस केवल मिड डे मील या चंद सरकारी सुविधाओं के लिए नहीं है। ये शिक्षा उनके घर में एक नया दीपक लेकर के आएगा, एक नया सवेरा लेकर के आएगा, ये उनको बताना होगा। और हमारे शिक्षकों को भी बताना होगा, थोड़ा जागरूक करना होगा कि आप कितने घरों में दिए जलाने का कार्य कर रहे हैं। आप महज एक प्रोफेशनल नहीं हैं, तो आपको उसी तरह से इन बच्चों को सिखलाना होगा। हमारी सरकार को इस दिशा में और दायरे बढ़ाने होंगे, इंक्लूसिव एफर्ट लगाना होगा। प्राइवेट स्कूल से के जैसी सुविधाएँ यहाँ भी लानी होगी ताकि लोग अट्रैक्ट हों इस चीज़। देश में एक शिक्षा पद्धति होगी, एक ही स्कूल की पद्धति होगी और सभी हमारे भारतवासी एक तरह से शिक्षित होंगे, जैसा कि विकसित राष्ट्रों में होता है।
और जॉब क्रिएटर्स भी होंगे, not only job seekers, job creators भी होंगे और हमारा हिंदुस्तान नई ऊंचाइयों को छू रहा होगा उस समय। अगर हम आप रहें तो फिर मिलेंगे और देखेंगे और आपस में चर्चा करेंगे। आज के लिए इतना ही और मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आप अपने बिहार के नालंदा यूनिवर्सिटी के लिए भी आवाज़ उठाएँ मेरे साथ, ताकि हम अपने भावी पीढ़ी को अपनी तरफ से कुछ दे सकें। आज हम लोगों ने जहाँ से शिक्षा प्राप्त की, वो हमारे पूर्वजों का दिया हुआ था लड़के। तो आज हमें आवाज़ उठानी चाहिए। धन्यवाद अभिषेक जी। इन्हीं शब्दों के साथ। नमस्ते।